Hello everyone, welcome to the Learner's Room. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम विलियम shakespeare का एक बहुत ही फेमस प्ले hamlet, उसके समरी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो हम शुरू करते हैं। देखिए, मैंने लास्ट वीडियो में आपको क्लियरली बताया था कि hamlet के कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं, hamlet के इस प्ले के अंदर जितने भी कैरेक्टर्स हैं उनको हमने डिस्कस किया था। अब हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इस प्ले की समरी को। चलिए बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं। देखिए, hamlet जो है, ये जो प्ले है ये शुरू होता है, पहला सीन आता है डेनमार्क की राजधानी एल्सिनोर का। आपको बस ध्यान से इस वीडियो को सुनना है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपको इस पूरे के पूरे प्लो-, प्ले की स्टोरी याद हो गई है, है ना। तो आपको बस सुनना है। देखिए, डेनमार्क की राजधानी एल्सिनोर का एक सीन है, वहां पे एक महल है, काली रात है, आधी रात बीत चुकी है, चारों ओर अंधेरा है, है ना। दोस्तों कहानी में अब आता है एक भूत, एक भूत जो बिल्कुल डेनमार्क के राजा की तरह दिखता है, जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई है। और ये भूत दोस्तों शाही किले की दीवार के आसपास जो गार्ड है उन गार्ड को ये दिखाई पड़ता है। उस भूत को देखकर किले के गार्ड वो डर जाते हैं, वो जल्दी जल्दी होरेशियो के पास जाते हैं। होरेशियो hamlet का बचपन का दोस्त है, मैंने आपको पहले भी बताया है। सब लोग, दोनों गार्ड, दो गार्ड रहते हैं, वो जाते हैं होरेशियो के पास। होरेशियो बड़ा शक्की किस्म का आदमी है, वो हर बात पर विश्वास नहीं करता आसानी से किसी भी व्यक्ति की। तो गार्ड की बातों पर पहले उसने विश्वास नहीं किया और उसने सोचा कि मैं तो भूत देखने खुद जाऊंगा। होरेशियो भूत देखने के लिए खुद जाता है। होरेशियो जब गया, उसने क्या देखा? उसने देखा कि डेनमार्क के राजा का भूत उसके सामने खड़ा है। होरेशियो जो है अब घबरा जाता है। होरेशियो ये सारी की सारी बात जाकर बता देता है किसको? hamlet को। यानी कि hamlet से जाकर होरेशियो कहता है कि मैंने तुम्हारे पिता का भूत देखा है। दोस्तों hamlet जो है उसको विश्वास नहीं होता है, लेकिन hamlet खुद भूत से मिलने जाता है और भूत जो है वो hamlet को एकांत में ले जाकर बताता है कि मैं तुम्हारे पिता का भूत हूं, और अपनी डेथ की पूरी कहानी वो सुनाता है कि देखिए मैं तुम्हारे पिता का भूत हूं, मेरी जो मृत्यु है वो सांप के काटने से नहीं हुई है, मेरी मृत्यु तुम्हारे चाचा क्लोडियस ने करी है। मैं गार्डन में बेसिकली सो रहा था, तभी क्लोडियस वहां पर आया, उसने मेरे कान में जहर डाला जिससे तत्काल मेरी मौत हो गई, और क्लोडियस ने सब दूर यह खबर फैला दी कि राजा को बाग में सांप ने काट लिया जिससे राजा मर गया, लेकिन तुम मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब दोस्तों होता यह है कि होरेशियो जो है ये जब पूरी की पूरी बात hamlet को बताता है, hamlet जब भूत से मिलने जाता है और hamlet जो है वो जब अपने पिता के भूत से जब मिलता है तो वो बहुत ही ज्यादा सदमे में आ जाता है। यानी कि hamlet से वो भूत कहता है कि hamlet तुम्हें मेरी मौत का बदला लेना पड़ेगा।
ये था एक्ट फर्स्ट। अब सेकंड सीन स्टार्ट होता है। एक्ट फर्स्ट का सेकंड सीन अब स्टार्ट होता है। दोस्तों दूसरा सीन कुछ ऐसा है कि डेनमार्क के राजा का दरबार सजा है, जहां पर क्लोडियस गद्दी पर बैठा है। मैंने आपको बताया था ये जो क्लोडियस है ना, जिसने hamlet के पिता इस घोस्ट का मर्डर कर दिया है और खुद क्लोडियस जो है कि गद्दी पर बैठा है। गर्ट्रूड hamlet की मां है, इसके पति को मरे हुए, यानी कि गर्ट्रूड के पति को मरे हुए एक महीना भी नहीं हुआ और इसने अपने देवर क्लोडियस से विवाह कर लिया। पूरा दरबार सजा है, शांत है। राजा घोषणा कर देता है कि जो प्रिंस hamlet है वो पहला उत्तराधिकारी होगा इस दरबार का। लेकिन दोस्तों hamlet दूर खड़ा हुआ है, उदास है, उसे इस चीज में कोई इंटरेस्ट नहीं है। hamlet की मां गर्ट्रूड hamlet को सांत्वना देती है कि बेटा जो जो है कि प्रत्येक व्यक्ति को एक दिन मर जाना है, प्रत्येक व्यक्ति संसार में आती है उसको एक दिन मर जाना है, इसीलिए तुम्हें अपनी पिता की मृत्यु पर इतना ज्यादा शोक नहीं मनाना चाहिए। दोस्तों क्योंकि hamlet बेचारा वैसे ही इतना टेंशन में था, उसे अपने पिता ने ऑलरेडी भूत के रूप में आकर सारी बातें बता दी थी। अब क्योंकि दोस्तों hamlet अपने पिता के अंतिम संस्कार में आया हुआ है यहाँ पर, है ना, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि वो विटिंगबर्ग यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था ये कि वो फिलोसॉफी की पढ़ाई कर रहा है, बीए का वो स्टूडेंट है। और क्योंकि वह अपने पिता के अंतिम संस्कार, जिसे हम कहते हैं क्रेमेशन में यहाँ पर आया हुआ है, तो क्लोडियस और गर्ट्रूड उससे कहते हैं कि अब तुम वापस पढ़ने के लिए विटिंगबर्ग मत जाओ, है ना। और hamlet जो है पहले इनकी बात को ऐसे ही नेग्लेक्ट कर देता है, लेकिन फिर वो बात को मान लेता है और वहां पर रुक जाता है। यहीं पर होता है हमारा एक्ट फर्स्ट का सेकेंड सीन खत्म। अब होता है थर्ड सीन स्टार्ट। अब दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है। तीसरे सीन में हम देखते हैं कि जो पोलोनियस है, पोलोनियस मैंने आपको बताया था लॉर्ड ऑफ चैम्बरलिन, ये पोलोनियस है ना, ये ओफेलिया और लियर्टिस का पिता। दोस्तों ये बैठा हुआ है। लियर्टीज और ओफेलिया के बीच में, इन दोनों सिबलिंग्स के बीच में कुछ बातें चल रही है, है ना। तभी दोस्तों पोलोनियस इंटरफेयर करता है और लियर्टीज से कहता है कि तुम अब फ्रांस की यात्रा के लिए तैयार हो जाओ, यानी कि तुम अब फ्रांस के लिए चले जाओ। तो ये बेसिकली इसको फ्रांस क्यों भेज रहा है? मैंने आपको बताया था कि ये फ्रांस में ही रहता है लियर्टीज, पहले ये वहां पर पढ़ाई कर रहा था और बाद में ये वहीं का क्या बनता है, वहीं का ये एम्बेसडर बनता है। दोस्तों बातचीत में ही ओफेलिया जो है ये बताती है कि मैं hamlet से प्रेम करती हूं, लेकिन पोलोनियस उससे कहता है कि बेटा प्रिंस hamlet से तुम प्रेम मत कीजिए, क्योंकि प्रिंस hamlet कहाँ है और हम कहाँ हैं, यानी कि हमारे स्तर में बहुत ज्यादा अंतर है और तुम्हें जो है कि hamlet जो है वो तुम्हारी पहुंच से बाहर है, तुम्हें उससे प्रेम पत्र भी स्वीकार नहीं करना चाहिए, तुम उससे बिल्कुल दूर रहो। ठीक है, अगला सीन स्टार्ट होता है, कहानी आगे बढ़ती है। अब दोस्तों सेकंड एक्ट स्टार्ट होता है।
पोलोनियस अपने सेवन सेवक है पोलोनियस का एक जिसका नाम है रोनाल्डो, उसको कुछ धन देकर उससे कहता है कि तुम पेरिस चले जाओ और ये धन पेरिस में जाकर लियर्टीस को दे देना। मैंने आपको बताया था क्योंकि लियर्टीस पेरिस यानी कि फ्रांस में स्टडी कर रहा है और वहां पर कुछ धन लेकर पोलोनियस उसके एक सेवक रोनाल्डो को वहां पर पहुंचाता है। वो उससे कहता है, रोनाल्डो को वो आदेश देता है कि पेरिस जाकर तुम्हें यह पता ना लगाना है कि लियर्टिस वहां पर पढ़ाई भी कर रहा है या सिर्फ मौज मस्ती कर रहा है, है ना, कि वो वहां पर टाइम पास तो नहीं कर रहा है। तो रोनाल्डो वहां पर चला जाता है। तभी दोस्तों ओफेलिया आती है और काफी गुस्से में लग रही है ओफेलिया। अपने फादर को वो hamlet के व्यवहार के बारे में बताती है, क्योंकि दोस्तों hamlet को उसकी पिता की मौत का जब उसके सामने रहस्य खुल गया था तो वह काफी ज्यादा बेचैन था। तो क्लोडियस जो है, सॉरी, जो ओफेलिया जो है ये बताती है, किसको, ओफेलिया बताती है पोलोनियस को कि पिताजी hamlet में से अजीब अजीब तरह का व्यवहार कर रहा है। दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है। कहानी में अब एंट्री होती है दो नए कैरेक्टर की, जिनका नाम है रोसेनक्रेंट्स एंड गिल्डस्टीन। मैंने आपको बताया था ये बचपन के दोस्त थे hamlet के। दोस्तों ये दोनों hamlet के बचपन के दोस्त थे। जो गर्ट्रूड है यानी कि hamlet की मां, वो इन दोनों से कहती है कि तुम दोनों पता लगाओ कि hamlet का व्यवहार क्यों बदल रहा है, यानी कि वो बेचैन क्यों है। ये दोनों hamlet से मिलने जाते हैं। तभी दोस्तों होता यह है कि राजा के पास, इधर राजा मतलब कौन, क्लोडियस, क्लोडियस के पास पोलोनियस आता है और कहता है कि hamlet के बेचैन होने का कारण मैंने पता लगा लिया है साहब। hamlet जो है इसलिए बेचैन है कि वह प्रेम में निराश है, यानी कि वो क्या कहता है कि वो कहता है कि वो पागल हो गया है, वो ओफेलिया के प्यार में एकदम पागल है। और ये जो पोलोनियस है ना, ये पोलोनियस इस क्लोडियस को यानी कि राजा को एक प्रेम पत्र भी देता है और ये कहता है, उस पत्र में लिखा हुआ है, बेसिकली hamlet ने वो पत्र ओफेलिया के लिए लिखा था, वो ओफेलिया से मिलने का कुछ प्लान कर रहा है। तो दोस्तों राजा जो है ये यानी कि क्लोडियस पोलोनियस से कहता है कि हम दोनों को छुपकर इन दोनों की बात सुननी चाहिए। ठीक है, राजा पोलोनियस पर्दे के पीछे से छुपकर इन दोनों की बात को सुनने को जो है कि राजी हो जाते हैं और फिर ये दोनों यानी कि पोलोनियस उसकी बात सुनकर जो है कि राजा का आदेश मान लेता है और इन दोनों की बात को सुनता है। दोस्तों hamlet एक प्रेम में ठुकराया हुआ प्रेमी है बेचारा, है ना, यानी कि वो जीवन की समस्याओं से जूझ रहा है, वो डिलेमा में रहता है और जब वो डिलेमा में रहता है तो वो एक सोलिलिकी कहता है, to be और not to be that is the question, यानी कि मैं जिंदा रहूं या मैं मर जाऊं यही तो प्रश्न है। लेकिन उसके पिता की उसको मौत का बदला भी लेना है, तो वो सोचता है कि मैं मर भी कैसे सकता हूं। वो मरना तो चाहता है लेकिन वो मर नहीं पाता है। ठीक है, कहानी आगे बढ़ती है। दोस्तों hamlet और ओफेलिया जो है ये दोनों एक रूम के अंदर बात कर रहे हैं।
लेकिन तभी hamlet जो है उसकी बातों को पर्दे के पीछे खड़े पर्दे के पीछे खड़े होकर सुन रहे हैं क्लोडियस और पोलोनियस। hamlet को पता चल जाता है, लेकिन वो कुछ नहीं बोलता है। राजा सोचता है कि hamlet को इंग्लैंड भेज दूं, क्योंकि राजा ने hamlet और ओफेलिया के बीच की सारी बातों को पर्दे के पीछे खड़ा होकर सुन लिया है। तो दोस्तों राजा ये राजा ये सोच रहा है, यानी कि क्लोडियस ये सोच रहा है कि hamlet को अब मैं इंग्लैंड भेज देता हूं, कहीं पर दूर, क्योंकि अपने पिता की मृत्यु को hamlet कंफर्म करना चाहता था। तो उसने एक माउस ट्रैप खेला, यानी कि hamlet को क्लोडियस बाहर भेजना चाह तो रहा था, लेकिन hamlet बाहर जाना नहीं चाहता था। hamlet चाहता था कि पहले मैं अपने पिता की मौत का बदला ले लूं, पहले मैं ये कंफर्म कर लूं कि मेरे पिता की मौत सच में क्लोडियस ने की है क्या, मेरे अंकल ने की है क्या। तो उसने दोस्तों एक माउस ट्रैप खेला। अब देखिए एक शब्द आता है mouse trap, M O U S E mouse, T R A P E mouse trap. देखिए माउस ट्रैप का बेसिकली मतलब मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, it is a play in a play, यानी कि नाटक के अंदर जो नाटक खेला जाता है उसे हम कहते हैं बेसिकली माउस ट्रैप। क्या कहते हैं? Mouse trap. तो दोस्तों ये प्लानिंग करता है, है ना, प्लानिंग करता है, ये कुछ लोगों को बुलाता है। तभी दोस्तों एक नाटक खेला जाता है, जिस नाटक का टाइटल टाइटल था माउस ट्रैप या फिर मर्डर ऑफ गोंजेगो। क्या टाइटल था उसका? मर्डर ऑफ गोंजेगो, यानी कि गोंजेगो नाम का एक कैरेक्टर है जिसका मर्डर होता है। उस गोंजेगो का मर्डर ठीक उसी तरह करवाया जाता है इस प्ले के अंदर जिस तरह क्लोडियस ने उसके भाई यानी कि सीनियर hamlet को मारा है। दोस्तों प्ले परफॉर्म किया जाता है, प्ले के अंदर मर्डर का सीन आता है, यानी कि जिस तरीके से क्लोडियस ने अपने बड़े भाई सीनियर hamlet यानी कि उस भूत, जो वो भूत है hamlet के पिता का, तो hamlet के पिता को मारा है, वैसा उसमें सीन क्रिएट किया जाता है। और जब मर्डर का सीन आता है तो क्लोडियस कुछ बेचैन होकर वहां से भाग जाता है। जैसे ही क्लोडियस वहां से भागता है, hamlet कंफर्म हो जाता है कि कुछ भी हो जाए मेरे पिता की मृत्यु चाचा ने ही की है। दोस्तों क्लोडियस अपने किए पर पश्चाताप करना चाहता है, वो झुककर प्रार्थना करना चाहता है, है ना। लेकिन दोस्तों क्या होता है, कहानी आगे बढ़ती है। कहानी में दोस्तों ये होता है कि जो hamlet है ये चाहता है कि अब कैसे भी करके मुझे क्लोडियस को मारना है। होता यह है कि जो क्लोडियस है ये एक रूम के अंदर प्रार्थना कर रहा होता है, तो hamlet वहां से निकल कर जा रहा होता है। तो hamlet क्लोडियस को देख लेता है कि क्लोडियस अकेला है, लेकिन वो उसे नहीं मारता। क्यों? क्योंकि hamlet ये सोचता है कि अभी तो ये क्लोडियस प्रार्थना कर रहा है, अगर मैंने इस समय पर इसको मार दिया तो ये सीधे स्वर्ग चला जाएगा। यानी कि क्योंकि भगवान की प्रार्थना ये कर रहा है, तो भगवान की प्रार्थना करते हुए अगर मैंने इसको मारा तो ये सीधे स्वर्ग चला जाएगा, लेकिन मुझे तो इसे नर्क में भेजना है, इसीलिए वो उसको नहीं मारता है।
कहानी आगे बढ़ती है। कहानी में दोस्तों hamlet की मां hamlet से मिलने आती है। दोनों के बीच में बातें हो रही है, यानी कि hamlet और hamlet की मां गर्ट्रूड दोनों के बीच में बातें हो रही है। गर्ट्रूड कहती है hamlet से कि तुमने ये माउस ट्रैप करवाकर अच्छा नहीं किया hamlet, तुमने क्लोडियस को नाराज कर दिया, यानी कि तुमने तुम्हारे अंकल को नाराज कर दिया। अब बेचारा hamlet क्या ही बोले दोस्तों। दोस्तों कमरे के अंदर इन दो मां बेटों के अलावा भी एक तीसरा शख्स छुपा है जो पर्दे के पीछे छुपकर इनकी बातें सुन रहा है, और वो है ये दरबारी पोलोनियस। हाँ दोस्तों, ये जो पोलोनियस है ना, ये गर्ट्रूड और hamlet की बात को सुन रहा है दोस्तों। दोस्तों hamlet और गर्ट्रूड के बीच में तीखी बहस हो रही है, तभी गर्ट्रूड जो है वो सहायता के लिए चिल्लाती है और पर्दे के पीछे से आवाज आती है, क्या हेल्प। तभी hamlet को ऐसा लगता है कि शायद पर्दे के पीछे क्लोडियस है, तो वहां आओ देखता है ना ताओ, सीधे झट से अपनी तलवार निकालता है और सीधे गोब देता है उस पर्दे के अंदर, और दोस्तों वहां पर इस पोलोनियस का मर्डर हो जाता है, यानी कि क्योंकि पर्दे के पीछे पोलोनियस था तो पोलोनियस मर जाता है। hamlet को लगता है कि क्लोडियस की मृत्यु हुई है, लेकिन सच में मृत्यु किसकी होती है? पोलोनियस की। दोस्तों गर्ट्रूड क्लोडियस को बताने, बताने के लिए चली जाती है, वो बताती है कि किस तरीके से पोलोनियस की डेथ हो गई है। क्लोडियस जो है वो गर्ट्रूड की बातों पर विश्वास करता है और वो बुलाता है दो ऐसे कैरेक्टर्स को जो कि बचपन के दोस्त है hamlet के, रोसेनक्रेंट्स एंड गिल्डस्टीन। वो उन दोनों को बुलाता है और कहता है कि इंग्लैंड जाने की तैयारी करो और पोलोनियस की बॉडी को चर्च के अंदर ले जाकर उसको आराम से उसका जो है कि आप क्रिमेशन कर दो, और ये जिम्मेदारी मैं लेता हूं कि लोगों से क्या कहना है, बाहर जाकर लोगों के साथ क्या बातें करनी है। कहानी आगे बढ़ती है दोस्तों। hamlet जो hamlet जो कि एक बेचारा व्यक्ति है, ये किंग क्लोडियस से मिलने के लिए जाता है। क्लोडियस उससे पोलोनियस के विषय में पूछता है। hamlet पहले तो मना करता है, लेकिन अंत में वो बता देता है कि हाँ मेरे हाथ जो है कि गलती से मर्डर हो गया है। इंग्लैंड जाने की तैयारी यहां पर होती है। रोसेनक्रेन और गिल्डस्टीन दोनों hamlet के अंगरक्षक बनकर इंग्लैंड जाएंगे, ये बात तय हो जाती है। ये दोनों इंग्लैंड तो जाएंगे दोस्तों, लेकिन ये इंग्लैंड जा रहे हैं ना, तो पता है आपको ये इस क्लोडियस का एक गुप्त लेटर लेकर जा रहे हैं, यानी कि ये दोनों इस क्लोडियस का एक गुप्त लेटर लेकर जा रहे हैं। उस पत्र में एक बात लिखी हुई है, क्या बात लिखी हुई है ये आपको आगे पता चलेगी। दोस्तों hamlet भी इंग्लैंड जाने की तैयारी करता है, वो अपनी मां से विदा लेता है और उन दोनों के साथ चला जाता है। दोस्तों उस गुप्त पत्र में पता है क्या लिखा था? उस गुप्त पत्र में यह जानकारी लिखी थी कि जैसे ही ये लोग, यानी कि जैसे ही hamlet इंग्लैंड पहुंचे, दरबार में उसका मर्डर करवा दिया जाए इंग्लैंड के राजा के द्वारा। यह बात लिखी थी उस गुप्त पत्र में। दोस्तों अब hamlet इंग्लैंड जा रहा था, तभी उसकी मुलाकात एक छोटी सैन्य टुकड़ी से होती है जो कि फोर्टीन ब्रास के नेतृत्व में पोलैंड पर हमला करने के लिए जा रही थी। जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको बताया था फोर्टीन ब्रास यही hamlet का जो है कि एक ये ये व्यक्ति है फोर्टीन ब्रास नाम का। तो इस फोर्टीन ब्रास के नेतृत्व में एक सैन्य टुकड़ी जो है वो जा रही है, कहां पर? वो जा रही है पोलैंड पर हमला करने के लिए। तभी दोस्तों दोनों के बीच में बहुत सारी बातचीत होती है, यानी कि फोर्टीन ब्रास और hamlet दोनों के बीच में बातचीत होती है। hamlet फोर्टीन ब्रास से इंस्पिरेशन लेता है कि यार पोलैंड तो इतना छोटा सा देश है, है ना, और उस पर भी हमला करने के लिए जा रहा है फोर्टीन ब्रास, यानी कि ये ये चीज नहीं देख रहा है कि छोटा है या बड़ा है, इसे सिर्फ अपना टारगेट दिखाई दे रहा है। तो जो hamlet है वो उससे इंस्पायर होके hamlet को अपनी कायरता की याद आती है और वह निश्चय कर लेता है कि अब मुझे अपने पिता की मौत का बदला क्लोडियस से लेना है। फिर दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है, महल का उसमें सीन दिखाया जाता है जिसमें गर्ट्रूड और होरेशियो बात कर रहे हैं। दरअसल दोस्तों ओफेलिया के बारे में ये लोग बात कर रहे होते हैं, है ना, होरेशियो और गर्ट्रूड। दोस्तों ओफेलिया को एक मेंटल शॉक लगा है क्योंकि उसके पिता पोलोनियस की डेथ हो गई है। ओफेलिया पागल हो गई है दोस्तों, वह गाना गाते हुए इधर उधर भटक रही है। दोस्तों होरेशियो भी ओफेलिया के पीछे पीछे चलकर उसके व्यवहार का अध्ययन करना चाह रहा है, है ना। ओफेलिया बार बार एक गीत को रिपीट कर रही है, इधर से उधर वो चल रही है और होरेशियो जो है उसके पीछे पीछे चलकर पता लगा रहा है कि आखिर ओफेलिया के साथ ऐसा हुआ क्या। तभी दोस्तों खबर मिलती है कि पोलोनियस का जो बेटा है जिसका नाम है लियर्टीज, हाँ दोस्तों मैंने आपको बताया था कि ये है एक बंदा जो है इस पोलोनियस का बेटा जिसका नाम है लियर्टीज। दोस्तों खबर मिलती है कि लियर्टीज बड़ी भारी भीड़ लेकर महल में आ रहा है, है ना। तो दोस्तों ये राजा के पास पहुंचकर खबर मिलती है, एक दरबारी खबर देता है कि लियर्टीज बहुत ही भारी सेना लेकर आ रहा है और पता नहीं वो क्यों आ रहा है, बहुत गुस्से में लग रहा है। राजा के पास लियर्टीज आता है, उस पहुंचता है, वो कहता है कि क्लोडियस तुमने मेरे पिता को मारा है, यानी कि मेरे पिता को तुम लौटा दो। क्योंकि दोस्तों क्लोडियस एक धोखेबाज व्यक्ति है, वो लियर्टीज को उग्र रूप देखकर एम्पैथी दिखाता है और लियर्टीज को शांत कर देता है। उससे पिता की मौत की जांच कराने का वो भरोसा देता है और जब स्थिति सामान्य हो जाती है तब क्लोडियस लियर्टिस को पूरी स्थिति बता देता है कि लियर्टिस तुम्हारे मन में जो धारणा है, है ना, hamlet ने ही उसके पिता की जो है कि hamlet ने ही तुम्हारे पिता की मृत्यु करी है, तुम्हारे मन में जो ये धारणा है ना कि तुम्हारे पिता को मैंने मारा वो गलत है। यानी कि hamlet के बारे में पूरे के पूरे कान भर देता है ये क्लोडियस लियर्टिस से। दोस्तों ओफेलिया के पागलपन का जिम्मेदार भी hamlet है, ये बात भी कहता है कौन? क्लोडियस कहता है उस लियर्टिस से। ठीक है, कहानी आगे बढ़ती है, नया सीन दिखाया जाता है। उसमें क्या होता है दोस्तों, राजा को hamlet का एक पत्र मिलता है। राजा मतलब कौन? क्लोडियस। तो फिर आप सोचोगे कि क्या hamlet इंग्लैंड नहीं पहुंचा? क्या नहीं पहुंचा दोस्तों, वो वापस आ गया। क्यों? कहानी में आपको आगे पता चलेगा। दोस्तों क्लोडियस को एक पत्र मिलता है।
hamlet वापस डेनमार्क की तरफ आ रहा है, ये उस पत्र में लिखा रहता है, खबर रहती है। तभी क्लोडियस hamlet को मारने की एक नई योजना तैयार कर लेता है। यानी कि क्लोडियस पहले ही एक योजना बना चुका था कि जैसे ही hamlet इंग्लैंड जाएगा वहां पर इसका मर्डर कर दिया जाएगा, लेकिन अब क्योंकि वो वापस आ रहा है इंग्लैंड से तो उसको मारने की एक नई योजना तैयार करता है क्लोडियस। वो लियर्टीज को बताता है कि तुम्हें एक ड्यूएल करवाना है। ड्यूएल मतलब होता है दोस्तों युद्ध। तुम्हें एक तेज धार वाली तलवार लेनी है और उस तलवार पर तुम्हें लगाना है जहर। मैं एक युद्ध का आयोजन करूंगा, यानी कि एक ड्वेल करवाऊंगा, और तुम्हें उस युद्ध में लियर्टीज से लड़ना, यानी कि लियर्टीज और hamlet दोनों के बीच में ये युद्ध करवाना चाह रहा है। तो ये जो है कि उससे कहता है, लियर्टीज से कौन कहता है, क्लोडियस कहता है कि तुम तेज धार वाली तलवार लेना और उस पर जहर लगा लेना, और जब तुम्हारी लड़ाई होगी hamlet के साथ तो तुम hamlet को मार देना, और अगर तुम hamlet को नहीं मार पाए तो कोई बात नहीं, मैंने एक और प्लान तैयार करा है। मैंने क्या करा है कि जब hamlet तुमसे युद्ध करते करते थक जाएगा तो वो कुछ एनर्जी ड्रिंक की मांग करेगा, कुछ पेय पदार्थ की मांग करेगा, तो मैं पहले से ही उसमें पॉइजन डाल के रखूंगा, तो जैसे ही वो इसको पिएगा वो मर जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब कहानी आगे बढ़ती है। कहानी में दोस्तों होता यह है कि ड्वेल चल रहा है लियर्टीज और hamlet के बीच में, लेकिन तभी इसी दौरान वहां पर आ जाती है गर्ट्रूड। राजा ओफेलिया जो है कि राजा को बताती है गर्ट्रूड की ओफेलिया ने सुसाइड कर लिया है, यानी कि ओफेलिया के सुसाइड की सूचना गर्ट्रूड देती है क्लॉडियस को। दोस्तों लियर्टीज बुरी तरह बेचैन हो जाता है, यानी कि युद्ध अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, युद्ध होने की बात चल रही है अभी, है ना। तो लियर्टीज बुरी तरह बेचैन हो जाता है और रोता हुआ बाहर निकलता है, और ओफेलिया के बारे में वो कहता है कि ओफेलिया तुम क्यों चली गई प्यारी ओफेलिया। दोस्तों ओफेलिया ने पॉन्ड में सुसाइड कर ली है, है ना। ऐसा बताया जाता है कि एक वाटर बॉडीज थी वहां पर, शायद पॉन्ड ही होगा, तो उसमें उसने सुसाइड की है। दोस्तों प्ले का पांचवा एक्ट शुरू होता है और पांचवें एक्ट में हम ग्रेव डिगिंग का सीन देखते हैं। ग्रेव डिगर्स मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो कब्र को खोदने का काम कर रहे हैं, तो hamlet और होरेशियो उन ग्रेव डिगर्स के पास जाते हैं, क्योंकि दोस्तों कॉमिक रिलीफ के लिए ग्रेव डिगर्स वहां पर रहते हैं, यानी कि वो उस ओफेलिया की बॉडी को वहां पर दफना रहे होते हैं। लियर्टीज भी वहां पर आता है और वो नाराज हो रहा है, लियर्टीज नाराज हो रहा है दोस्तों कि मेरी बहन का अंतिम संस्कार क्रिश्चियन परिपाटी से नहीं किया जा रहा है। लेकिन ठीक है, उसे जो hamlet है वो कन्विंस कर लेता है और वो कहता है कि तुम्हें ज़्यादा ऐसा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, है ना, देखेंगे आगे जो होगा। दोस्तों होता यह है कि hamlet को जब पता लगता है कि ये ओफेलिया की कब्र है तो बहुत ज़्यादा पागल हो जाता है hamlet, यानी कि ओफेलिया की खुदी हुई कब्र में वो गिर जाता है। यानी कि यहां पर आप देख सकते हो कि hamlet ओफेलिया से कितना प्यार करता था, है ना, पर उसे निकाल लिया जाता है कब्र से। ये दृश्य हमें ये बताता है कि hamlet का जो प्रेम है वो ओफेलिया के लिए ट्रू लव है।
नेक्स्ट सीन स्टार्ट होता है, हम देखते हैं कि इंग्लैंड के राजा के पास लेटर पहुंच चुका है। दोस्तों कौन सा लेटर? ये वही लेटर है जो रोसेनक्रेंट्स और गिल्डस्टीन को इस क्लोडियस ने दिया था। किस लिए? कि जैसे ही तुम वहां पर पहुंचो इंग्लैंड के राजा को ये लेटर दे देना, और उसमें लिखा हुआ था कि जैसे ही hamlet इंग्लैंड पहुंचेगा उसके डेथ, डेथ को मतलब उसका मर्डर करवा देना। लेकिन होता दोस्तों यहां पर यह है कि गुप्त लेटर जो है ये hamlet के हाथों पहले ही लग चुका था। तो उसने क्या करा कि उस लेटर में से अपना नाम काटकर उसके नाम के आगे दूसरे दो नाम लिख दिए, और वो दो नाम थे रोसेनक्रेंट्स और गिल्डस्टीन। आगे बात समझ में? तो जैसे ही रोसेनक्रेंट्स और गिल्डस्टीन वो लेटर लेकर पहुंचते हैं इंग्लैंड के अंदर, तो उसमें लिखा हुआ था कि इन दोनों की हत्या कर दी जाए, तो इसीलिए उन दोनों की हत्या वहां पर हो जाती है, है ना। यानी कि hamlet बड़ा चालाक था, उसने पहले ही भांप लिया था कि ये लोग मेरे साथ गद्दारी कर रहे हैं, इसलिए उसने उन लोगों के मर्डर को प्लान कर लिया। ठीक है दोस्तों, कहानी आगे बढ़ती है। तो दोस्तों hamlet जब इंग्लैंड से वापस आ रहा था तो उसके जहाज पर डाकुओं ने कोई हमला कर दिया था और उसे बंदी बना लिया था। परंतु जब उसकी रियलिटी वहां पर एक्सपोज हुई, उसने बताया कि कैसे मेरे पिता की मृत्यु मेरे चाचा ने कर दी है वगैरह वगैरह, तो उन डाकुओं ने भी बिल्कुल तरस खाकर hamlet को छोड़ दिया। दोस्तों जब hamlet वापस आता है तो ओसरिक नाम का एक करेक्टर है, मैंने आपको बताया था कि ये एक दरबारी है, कि एक, एक ये जो है कि फिक्शनल करेक्टर है। तो ये hamlet को समझाता है कि तुम्हें लियर्टीज को युद्ध नहीं करना चाहिए, यानी कि तुम्हें लियर्टीज के साथ युद्ध नहीं करना चाहिए, तुम्हें लियर्टीज से जो भी पुराने मतभेद थे उनको भुला देना चाहिए। लेकिन hamlet रिफ्यूज कर देता है उसकी बात को, और फिर आगे हम देखते हैं कि दोनों के बीच एक युद्ध होता है। लियर्टीज वार करता है, अब लियर्टीज वार कर रहा है, उधर से hamlet वार कर रहा है, दोनों के बीच में युद्ध भयंकर चल रहा है। इसी बीच वहां पर गर्ट्रूड आती है, और राजा ने, क्योंकि पहले ही मैंने आपको बताया था कि उसने डबल प्लानिंग कर रखी है मर्डर की hamlet के, यानी कि उसको पता था कि अगर hamlet उधर नहीं मरा तो कम से कम ये पेय पदार्थ पीकर मर जाएगा। तो दोस्तों जो पेय उसने जहर मिलाकर hamlet के लिए बनाया था उसे पी लेती है गलती से गर्ट्रूड, धोखे से वो पी लेती है, और जहर का असर इतना ज्यादा हो जाता है कि रानी चिल्लाती है कि मुझे बचाओ बचाओ, लेकिन वो मर जाती है। दोस्तों इस पेय को पीने के बाद सारा राज खुल जाता है। लियर्टीज जो है वो सारा राज hamlet को बता देता है कि तुम्हारे मर्डर की प्लानिंग हुई थी, है ना, और इन सब के लिए जिम्मेदार है ये क्लॉडियस। मेरे पिता को भी इसी ने वहां पर छुपने के लिए कहा था और इसीलिए मेरे पिता की मृत्यु हुई है। दोस्तों जो hamlet है वो क्या करता है, जब ये सारी बात सुनता है तो वो लियर्टीज से वो जहर वाली तलवार छीन कर, क्योंकि दोस्तों hamlet जो है वो लड़ते लड़ते दोनों की इन दोनों की तलवार एक्सचेंज हो गई थी, तो वो क्या करता है, वो जहर वाली तलवार सीधी क्लोडियस के सीने में उससे वार कर देता है और इस तरीके से क्लोडियस की मृत्यु हो जाती है। जो बचा हुआ कुछ पेय पदार्थ था जिसमें जहर था, जो गर्ट्रूड ने पिया था, वो भी कुछ बचा हुआ जो था वो भी उसके मुंह में उड़ेल देता है वो क्लोडियस के मुंह में, और इस तरीके से मृत्यु हो जाती है क्लोडियस की। दोस्तों नेक्स्ट सीन हमें दिखाया गया है कि होरेशियो और hamlet जो है इन दोनों के बीच में बात चल रही है। दोस्तों ये जो मैंने आपको बताया था लियर्टीज, उसकी भी बेचारे की डेथ हो जाती है। तो मर कौन कौन चुका है? लियर्टीज भी मर चुका है, क्लोडियस भी मर चुका है, गर्ट्रूड भी मर चुकी है क्योंकि उसने पेय पदार्थ पी दिया। और पहले कौन मर चुका है? पहले सबसे पहले मरा था पोलोनियस, है ना, उसके बाद मरी थी ओफेलिया, है ना। चलिए तो नेक्स्ट सीन में क्या दिखाया जाता है? नेक्स्ट सीन में होरेशियो जो कि hamlet का बेस्ट फ्रेंड है, मैंने आपको दिखाया था hamlet जो है उसका एक ही बेस्ट फ्रेंड है जो है होरेशियो। दो उसके और दोस्त थे बचपन के, रोसेनक्रेन और गिल्डस्टीन, लेकिन ये दोनों तो धोखा करते हैं, तो ये काहे के बेस्ट फ्रेंड हुए। तो दोस्तों होरेशियो और इन दोनों के बीच में बात चल रही है। hamlet होरेशियो से कहता है कि होरेशियो तुम जिंदा रहो तो मेरी कहानी तुम लोगों को बताना, तुम मेरी सच्चाई लोगों को बताना कि मैं किस तरीके से जिंदगी के इस संघर्ष में उलझा था और किस तरीके से अंतिम समय में भी मैंने हार नहीं मानी और अपने पिता की मौत का बदला लिया। और दोस्तों अंतिम दृश्य में बेचारा hamlet भी मर जाता है। वो अपना उत्तराधिकारी जो फोर्टिनब्रास नाम का व्यक्ति है उसको नियुक्त करके जाता है, यानी कि ये उसके अंतिम शब्द रहते हैं। वो होरेशियो को पहले ही बता देता है कि मेरे मुंह से जो अंतिम शब्द निकल रहे हैं वो यही है कि जो मेरी प्रॉपर्टी है वो फोर्टिनब्रास को दे दी जाए, ये उसके लास्ट विल रहती है। और hamlet के मुंह से जो अंतिम शब्द निकलते हैं वो है द रेस्ट इज साइलेंस, है ना। और इसी के साथ ये प्ले खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आई होप आपको प्ले समझ में आया होगा। देखिए ये जो प्ले है ये आपको तभी समझ में आएगा जब ध्यान से आप इन कैरेक्टर्स को देखते हुए इस ऑडियो लेक्चर को सुनोगे, है ना दोस्तों, तो तभी आपको ये प्ले समझ में आएगा। आई होप कि नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ इंटरेस्टिंग चीजें इसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हम सोलिलिकीज भी डिस्कस करेंगे, what is what are soliloquy, soliloquies क्या होती है, हम कुछ कोटेशंस भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अब एक नए वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए।